हेलो दोस्तों, diamond jewellery channel में आपका स्वागत है। दोस्तों आज हम एक eternity ring बनाएंगे, Oval eternity ring. तो पहले इमेज कैसे लेते हैं वो देख लेते हैं। पिक्चर फ्रेम, पिक्चर फ्रेम ले रहे हैं हम, ठीक है। तो ये मैंने इमेज ले लिया, ठीक है। ये इमेज में राउंड डायमंड है तो हम ओवल से बना के दिखाएंगे, ठीक है। ओवल डायमंड से बनाएंगे। तो यू शेप प्रॉन्ग है इसका। तो हम पहले रिंग रेल लेते हैं। रिंग रेल से आपको टूल्स के अंदर मिल जाएगा। टूल्स के अंदर जो फर्स्ट कमांड है रिंग रेल, यहाँ पे यू एस सेवन जो एरो है यहाँ पे अलग अलग साइज मिलेगा यू एस का, तो हम यू एस सेवन में बनाएंगे, ठीक है। अब एक डायमंड ले लेते हैं, ओवल लेना है हमको। ओवल हम five by three M M का ओवल ले रहे हैं, ठीक है। फाइव बाई थ्री या तो सिक्स बाई फोर ले रहा हूँ, चलो six by four, five by three थोड़ा पतला चौड़ा कम दिखता है तो सिक्स बाई फोर ले रहे हैं। अभी मैं आईडी से पॉइंट फाइव पॉइंट सिक्स का एक ऑफसेट दे रहा हूँ। ये ऑफसेट इसलिए दे रहा हूँ ताकि डायमंड का जो टिक है ना उसके नीचे ना आए, ठीक है, वो मेजरमेंट के लिए, बाकी और कुछ काम नहीं है, ठीक है। अभी इसको डायमंड को पहले हम एरे करके देख लेते हैं कितना डायमंड रोटेशन कितना जा रहा है, ठीक है। तो पॉइंट वन का गैप आ रहा है, इसको थोड़ा पॉइंट टू ऊपर ले लेते हैं, फिर से एरे करके देखते हैं। तो सत्रह का हम एरे दे रहे हैं डायमंड, ठीक है। तो ये वन एट आ रहा है, ठीक है, पॉइंट टू तक रखोगे चलेगा क्योंकि कलर स्टोन है। अभी हमें एक मेजरमेंट लेना है, तो एक स्ट्रेट लाइन लिया, इसको हम रोटेट कितना करेंगे, थ्री सिक्सटी टोटल है, थ्री सिक्सटी बाई सत्रह इंटू दो यानी थ्री सिक्सटी बाई थर्टी फोर, यानी वो कहाँ पे पहुँचेगा, ये लाइन आपका दो डायमंड के बीच में, दो ओवल स्टोन के बीच में रहेगा ये लाइन, ठीक है। स्ट्रेट लाइन भी रखना था तो मैं इसको कॉपी कर लेता हूँ, ठीक है, रोटेट करके फिर से, ठीक है। अभी हमें यू बनाना है, यू शेप का जो प्रॉन्ग है वो बनाना है। तो कैसे बनाएंगे, यहाँ से मैं टू डी ड्रॉ करता हूँ। इसका प्रॉन्ग ऐसा बनाएंगे कि ऊपर पतला रहे और नीचे थोड़ा मोटा रहे, ठीक है। तो यहाँ तक ड्रॉ कर लिया। अब इसको मैं स्प्लिट कर देता हूँ, स्प्लिट करके मिरर कर देता हूँ, ठीक है। अभी दोनों कर्व को ज्वाइन कर लिया, ज्वाइन करके मिडिल वाला पॉइंट डिलीट कर देता हूँ, ठीक है। तो ये यू शेप का यू शेप का टू डी बन गया। अभी इसको पाइप करेंगे, ऊपर पॉइंट फाइव यानी वन एम थिकनेस रखेंगे, नीचे में पॉइंट सिक्स देता हूँ यानी one point point six five, one point three का थिकनेस दे रहा हूँ, ठीक है। तो ये यू शेप हो गया, ये ऊपर पतला है नीचे मोटा है, ठीक है। अभी हम टॉप व्यू में चले आते हैं, टॉप व्यू से इसको मूव करते हैं। ये सेंटर में बनाया तो मूव करते हैं, कितना मूव करेंगे ये डिपेंड करता है आपको लॉकिंग कितना मिल रहा है कहाँ पे, ठीक है। ऊपर का पार्ट थोड़ा फिलेट कर दिया, अभी इसको हम मिरर कर देते हैं, ग्रुप करके मिरर कर देते हैं, ठीक है। अभी हमें एक कनेक्टर बनाना है जो दो साइड का यू वायर को कनेक्ट करेगा। वो कनेक्टर आपका रहेगा दो डायमंड के बीच में। तो मैं यहाँ से एक रेक्टेंगल ले लेता हूँ, स्क्वायर ले लेता हूँ, स्क्वायर लेके इसको थोड़ा सा स्केल करके लंबा कर देता हूँ ऊपर नीचे, ठीक है। अब इसको जीरो एंटर करके रोटेट करते हैं, कहाँ पे, ये वाला कर्व पे जो दो डायमंड के बीच में जाएगा कर्व। तो इसको अभी हम मूव करते हैं। मूव कैसे करेंगे, इसका नियर सिलेक्ट करके, ठीक है, ताकि स्ट्रेट जाए। तो यहाँ तक मूव करेंगे तो फ्रंट व्यू से आपको सपोर्ट नहीं दिखेगा, ठीक है। इसको और थोड़ा मूव कर लेते हैं ऊपर के साइड में, ठीक है। अभी ऊपर का पार्ट थोड़ा सा हम चैम्पर कर देंगे, ठीक है। अभी हमारा आईडी का ज़रूरत नहीं है, अभी हम इसको एक्सट्रूड कर दिया। अभी बाकी पार्ट मैं हाइड कर देता हूँ, आईडी और जो कर्व मैंने लिया था वो हाइड कर देता हूँ। अभी ये पार्ट का दोनों साइड में मुझे चैम्फर करना है, तो मैं पॉइंट टू फाइव का चैम्फर दे देता हूँ और नीचे के साइड में मैं फिलेट कर देता हूँ, ठीक है। पॉइंट थ्री पॉइंट फोर जितना देना है फिलेट कर दे ताकि राउंड इस दिखे, ठीक है। अभी ये पार्ट को मैं ग्रुप कर लेना है, डायमंड को लेके आता हूँ, पूरा ग्रुप कर देते हैं, ठीक है। अभी एक बार राइट व्यू से चले जाते हैं, देख लेते हैं कैसा लग रहा है। अभी मैंने थिकनेस नीचे मोटा दिया तो देखोगे राइट व्यू से बाहर आ रहा है, तो इसको हम टेपर कर लेंगे, ठीक है। तो कोई भी एक साइड का प्रॉन्ग लिया, मैं इसको केज एडिट का चार पॉइंट्स दे देता हूँ, ठीक है। देखिए इसको थोड़ा सा अंदर के साइड ये पॉइंट ले लेता हूँ, ठीक है। जैसे मैंने ये टेपर किया तो टॉप व्यू से देखोगे ना लॉकिंग ज़्यादा हो गया, लॉकिंग बढ़ जाएगा। तो मैं एक बार टॉप व्यू में देखे देख लेता हूँ। हाँ, तो इसको प्रॉन्ग को हमें थोड़ा और बाहर लेना पड़ेगा, इसके बाद मिरर कर देते हैं, ठीक है। ये मेरा यू पार्ट बन गया, ये पूरा पार्ट बन गया, ठीक है। इसको ग्रुप कर लेना है। अब इसको फ्रंट व्यू में चले जाते हैं, फ्रंट व्यू में जाके इसको एरे पोलर कर देना है। कितना हमने सेवनटीन का लिया था, तो ये आइडिया आ गया। तो मेरा यू प्रॉन्ग का eternity ring बन गया।
ठीक है, ये you prong का बन गया। नेक्स्ट वीडियो में हम दिखाएंगे चैनल सेटिंग का, जो बीच में प्रॉन्ग है वो चैनल में सेट कैसे होगा वो दिखाएंगे, ठीक है।